आप सभी को नमश्कार आज हम पढ़ेंगे अपना उत्तर प्रदेश पीटी का क्लास सेकेंड है क्लास फर्स्ट में हमने कुछ उत्तर प्रदेश का स्वनशिप्त विवग्रान पढ़ा था और ये क्लास सेकेंड में हम उसी को कंटेन्यू करेंगे जैसे की विधान सभा में रिजर्व सीटों के संख्या कितनी है 86 जिसमिल की 84 SC की है और 2 सीट ST की है ये 2017 के अकोड़ी है ठीक है विधान परिशद में 17 सीटे रिजर्व हैं विधान सभा में जो मिनिमम सीटे है वो चित्रकूट महोबा और श्रावस्ती में हैं दो-दो सीटे हर जगा इलाहबाद जो हाई कोड़ है वो 1866 में बना था और इसमें जो स्वीकृत जजो की संक्या है वो 60 160 है खंड़ पीट नियालय लखनव में है वो भोक्ता संजक्षन आयोग हमारे 5 हैं पूरे यूपी में और द्योगीक नियालय कितने हैं पूरे हमारे यूपी में इच्छे हैं एलाहबा लखनव, कानपुर, मेरठ, आगरा और गुरकपूर में आर्थिक जो आर्थिक अपराध के लिए स्पेशल नियालय हमारे लखनव 5 हैं लखनव में मेरठ में वरानसी आगरा बरेली पार्य परिवारिक अदालतों के शुरुवात 1984 में की गई थी जमिंदारी उर्मोलन कालून 1950 यह हमारा 1952 एक जुलाई से लागू किया गया था यूपी में जो हमारी पोपुलेशन है 2011 के अकॉर्डिंग जो हमारी जन्गरना होई थी 2011 में होई थी लास्ट 2021 में होने वाली थी लेकिन कोरोना की विज़ा से अभी होल्ड हो रखे क्या अपता होगी इस साल तो पोपुलेशन 2011 के अकॉर्डिंग कितनी है 104-480-510 और फीमेल कितनी है हमारी 95-331-831 और मेल फीमेल का रेशियो कितना है जो महिला पुरूशी रेशियो होता है 915 हमारे टोटल छोटे बड़े मिलाके नगर है बारानसी सबसे अधिक जनसंख्या नगर वाला जिला है जिसमें 34 नगर है अवास विकास परिशद हमारे 54 है और जो वेद्यानिक नगर है वेद्यानिक नगर मतलब जिसको सरकार से सुरकिती मिली हुई है कि हाँ ये प्रोप मिनिमम जो वेद्यानिक नगर है वो हमारे श्रावस्ति में है सिर्फ कितने श्रावस्ति में हमारे सिर्फ दो नगर दो दो नगर है इसमें है इसके बाद कानपुर लखनव मेरट यह हमारे सबसे बड़े मंडल है जिसमें हमारे 66 जिदे हैं देखो सबसे छोटा हमारा ग्र होता है gram के बाद हमारा तैसील होता है तैसील के बाद उस तैसील इनमें सिर्फ हमारे 3-3 जिले हैं, यह सबसे छोटे मंडल है हमारे, ठीक हैं, तो यह हमारी second class है, जो उत्तर प्रदेश PT के लिए बहुत important है, यह हमारे facts हैं, इनको याद रखेगा, और 30 class का वेट करिए, हम 30 class लेके आते हैं, बहुत जल्दी हमारे चैनल को वीडियो को लाइ सबस्काइब शेर जरूर के जिएगा, धन्यवाद